Hello Radhe Radhe my YouTube family, welcome back to the channel Siddhimaa vlogs. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज डे है फ्राइडे और अभी टाइम हो रहा है रात के करीबन दस बज रहे हैं और यहाँ पे हो रही है पिज़्ज़ा पार्टी। आज हुआ ऐसे कि शाम को सबने जल्दी ही खाना खा लिया था क्योंकि गुड्डू को हॉस्टल में जल्दी ही खाना खाने की आदत है, तो आज सात बजे ही सबने खाना खा लिया था गुड्डू के साथ ही। और उसके बाद हम देखने लगे थे मूवी। आज हमने सोचा था बढ़िया सी एक मूवी देखेंगे बच्चों के साथ बैठ के, और मूवी देखते देखते सबको लग गई थी भूख, तो फिर रात को लेट नाइट पिज़्ज़ा पार्टी करी और बढ़िया सी मूवी देखी थी हमने सैम बहादुर बच्चों के साथ, तो बड़ा अच्छा लगा। तो कल का दिन हमारा हो चुका था इस तरह से पूरा, और अभी आप लोगों से नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मिल रही हूँ, यानी कि आज डे है सैटरडे। पहले मैंने गुड्डू का वेट किया, मैंने कहा उठ जाए तो गर्मा गर्म नाश्ता बना के करवा देती हूँ उसको, पर वो उठी नहीं तो मैं नहाने चली गई थी। और जब मैं वापस आई तब तक उसने अपना नाश्ता बनाना शुरू भी कर दिया था क्योंकि ये बैटर बनाया हुआ रखा था। आज मैंने नाश्ते में बनाए थे ये सूजी के उत्तपम। वैसे तो उत्तपम बोल दो, हमारे यहाँ पे तो सूजी के चिल्ले बोलते हैं, मतलब बेसन के चिल्ले, सूजी के चिल्ले। और इसमें मैंने सारी सब्जियाँ डाली थी, प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, थोड़ा सा इनो डाल दिया था और दही में सूजी को मिक्स करके बनाती हूँ मैं, और मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। बुलबुल को टिफ़िन में भी आज मैंने यही दिया था। तो यहाँ पे अब मैं एक बना रही हूँ ये गुड्डू के लिए। एक तो उसने खुद से ही बना लिया था जब तक मैं आई थी नहाकर, और एक मैंने कहा चल मैं बना देती हूँ गर्मा गर्म, क्योंकि वही है कि हॉस्टल में तो गर्मा गर्म खाने को मिलता नहीं है। तभी वो कह रही है कि मम्मी घर आके बहुत अच्छा लग रहा है कि यहाँ पे सब कुछ गर्मा गर्म खाने को मिल रहा है। खैर जी, गुड्डू को नाश्ता करवा दिया है, सबका नाश्ता हो चुका है। और यहाँ मैं पका रही हूँ मक्खन से घी। तो थोड़ा सा मक्खन मैंने अलग से निकाल दिया है क्योंकि आज मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ मक्खन से। तो मैंने थोड़ा सा कटोरी में मक्खन अलग से निकाल लिया है, बाकी का घी मैं जो है पका लूँगी।
Hello Radhe Radhe my YouTube family, welcome back to the channel Siddhimaa vlogs. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। कल रात के बाद सीधा आप लोगों से अभी सुबह में मिल रही हूँ। अभी टाइम हो रहा है सुबह के करीबन साढ़े नौ बज रहे हैं और सुबह से आज अपने ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। और ब्लॉग की शुरुआत करने से पहले, नहीं शुरुआत तो हो गई थी कल रात को ही, <laughs> अब जो ब्लॉग शुरू किया था ना उसको आगे लेके चलते हैं। <clears throat> हाँ जी, तो ब्लॉग की शुरुआत तो हो गई थी कल रात को ही, और आज पूरा दिन क्या क्या करूँगी सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। पर हाँ, ब्लॉग्स से मुझे याद आया, मैंने एक अनाउंसमेंट किया था कुछ दिन पहले कि एक मैंने और हमने वो किया था कि जो भी मेरे चैनल को सबसे ज़्यादा शेयर करेगा उसको और मेरी तरफ़ से कुछ गिफ्ट मिलेंगे और एक फरवरी को जो है मैं विनर अनाउंस करूँगी। इस तरह का कुछ था जिन लोगों ने वो वीडियो देखा था और जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था ना, उनको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या बातें कर रही हूँ। और काफ़ी सारे सब्सक्राइबर पूछ भी रहे हैं कि दीदी विनर अनाउंस करो, विनर अनाउंस करो। तो विनर तो अनाउंस हमने कल ही कर दिए थे। आ, हाँ व्हाट्सएप पे हमने अनाउंस कर दिए थे, पर फिर भी काफ़ी सारे कह रहे थे कि व्लॉग में भी बताओ, तो व्लॉग में भी मैं बता देती हूँ। सबसे पहले तो आप सब लोगों को जिन्होंने भी, जो लोग विनर नहीं बन पाए पर जिन्होंने भी मेरे चैनल को शेयर किया, उनको तहे दिल से मेरी तरफ से बहुत बहुत thank you कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया। और कुछ सब्सक्राइबर्स तो ऐसे थे जिन्होंने कहा था कि दीदी आप ऐसे ही बोल देते, हमें गिफ्ट की ज़रूरत भी नहीं थी, आप हमें कह देते तो हम ऐसे ही जो है आपके चैनल को शेयर कर देते। तो आप लोग इतना प्यार करते हो, इतना समझते हो, मेरे बारे में सोचते हो, तो उसके लिए भी बहुत बहुत thank you. मतलब हमने कल ही जो है व्हाट्सएप पे और विनर अनाउंस कर दिए थे, पर फिर भी काफ़ी सारे सब्सक्राइबर कह रहे थे कि नहीं दीदी ब्लॉग में भी बताना कि विनर कौन रहा। तो सबसे पहले तो जो भी विनर है उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, और मैं नाम अनाउंस कर देती हूँ। तो फर्स्ट विनर है ज्योति सिंह फ्रॉम बिहार, और उन्होंने सबसे ज़्यादा शेयर किया था मेरे चैनल को, 500 प्लस जो है उन्होंने शेयर किया था। मैंने तो सिर्फ 50 बोला था, पर उन्होंने 500 प्लस लोगों को जो है शेयर किया। तो thank you, बहुत बहुत thank you ज्योति। और सेकंड विनर रही है रेखा फ्रॉम हरियाणा, और थर्ड विनर है विजय लक्ष्मी फ्रॉम, वो कहाँ से विजय लक्ष्मी? <coughs> हाँ, राजस्थान से, राजस्थान से है विजय लक्ष्मी। तो आप तीनों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। और एड्रेस उनसे बात हो गई है, मतलब व्हाट्सएप पे वो एड्रेस अपना भेज देंगे, जल्दी ही आप लोगों तक अपने गिफ्ट पहुंच जाएंगे। पर हाँ, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जब भी आप लोगों के पास गिफ्ट पहुंच जाए तो आप गिफ्ट के साथ और एक अपना फ़ोटो क्लिक करवा के, या फिर अगर आप फ़ोटो नहीं भेजना चाहते तो अलग बात है, वरना गिफ्ट का स्क्रीनशॉट लेके और आप मुझे भेज देना, ताकि मैं कम्युनिटी में शेयर कर सकूँ, ताकि किसी को ये ना लगे कि मैंने चीटिंग करी है। <laughs> क्योंकि वही है ना, बाकी सब लोग बहुत अच्छे हैं, मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी है। मैंने देखा है इन दिनों में कि इतना ढेर सारा लोगों ने जो है ना शेयर किया है बिना किसी लालच के। मतलब बहुत सारे लोगों ने तो मतलब यही बोला कि हमें गिफ्ट नहीं चाहिए दीदी, हम ऐसे ही शेयर कर देंगे। तो मुझे पता है मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी है, पर हाँ कुछ लोग ऐसे कहेंगे कि नहीं आपने चीटिंग करी है, आपने नहीं दिए गिफ्ट, आपने बताया नहीं। तो बस उन लोगों को और उन लोगों को खैर क्या ही दिखाने के लिए, मतलब मैं चाहती हूँ कि मैं जो है कम्युनिटी में एक अच्छी सी और उनकी फ़ोटोज़ जो है शेयर करूँ गिफ्ट के साथ। तो आप जैसे ही आप लोगों को गिफ्ट मिल जाए आप मुझे फ़ोटोज़ अपनी भेज देना, ठीक है। और हाँ जी, तो विनर अनाउंस हो गए हैं। और चलिए अब आज पूरा दिन क्या क्या करेंगे, बढ़िया बढ़िया रेसिपी शेयर करूँगी।
दो चार दिन से हमारा फ्रिज काम नहीं कर रहा अच्छे से, फ्रीज़र बिल्कुल ठीक है, पर फ्रिज में ना कूलिंग नहीं हो रही थी, चीज़ें जो है ना ख़राब हो रही थी, सब्जियां वगैरह। तो कल मैंने पतिदेव को दिखाया तो उन्होंने बोला कि इसका जो फ़ैन होता है ना, जो फ्रिज होता है उसमें एक फ़ैन लगा हुआ होता है, वो ख़राब हो गया, उसी वजह से सब्जियां वगैरह जो है ख़राब हो रही है। तो आज इसको ठीक करवाएंगे। तो मुझे लगा कि मैकेनिक है जो वो ठीक करने आएंगे, उससे पहले जो मैं फ्रिज को थोड़ा सा साफ़ कर दूँगी, साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी गंदा सा हो रहा था। जब वो ठीक करने आए तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता। तो मैंने जो है सारा सामान बाहर निकाल दिया है और मैंने कहा इस बहाने से जो है फ्रिज भी साफ़ हो जाएगा, वरना तो आज मैं नहीं करती ये सारे एक्स्ट्रा काम जो है मैं दो चार दिन से नहीं कर रही हूँ, मतलब फ्रिज साफ़ करना इस तरह से एक्स्ट्रा काम, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि गुड्डू आई हुई है तो सारा टाइम जो है मैं बेटी को दूँ, उससे खूब सारी बातें करूँ, क्योंकि दो दिन के लिए ही रुकेगी वो, मंडे को वो चली जाएगी, तो इस वजह से। और <laughs> मैं ये काम करती नहीं, पर ये काम मुझे आज मजबूरी में करना पड़ा क्योंकि फ्रिज जो है ठीक करवाना है। तो अभी कॉल कर दिया है, अभी आने वाले हैं मैकेनिक। और ये फ्रिज हमारा दो चार बारी ख़राब हो गया, हमने ये ऑनलाइन ऑर्डर किया था, आ, मतलब लिए हुए तो उसको हो गए होंगे करीबन चार पाँच साल हो गए लिए हुए, पर बहुत बारी ये जो है ख़राब हो गया, इसका फ़ैन जो है अंदर का काफ़ी बार ख़राब हो गया, पता नहीं कैसे ही। खैर जी फ्रिज मैंने साफ़ कर दिया। और इधर देखो ये घी भी बिल्कुल पक के तैयार हो गया है, बढ़िया देसी गाय का घी है, तो इसको छान के मैं कर लूँगी अब अलग।
आज ये कैसे पहना है और गीला कैसे कर रखा है?
कितनी सुंदर मेरी मर्जी पहन लिया, मेरे को अच्छा लग रहा था इसलिए।
बता
बुलबुल की स्कूल में आज पीटीएम है तो हाफ डे ही स्कूल लगा था, घर पे जल्दी ही आ गई है और आते ही जो है सवाल पूछना शुरू कर देगी, नए कपड़े क्यों पहने हैं, गीला क्यों कर रखा है। तो <laughs> पूरी सासू माँ है ये मेरी दूसरी सासू माँ की कमी मुझे महसूस नहीं होने देती, इतने सवाल पूछती है। खैर पीटीएम में गए थे हस्बैंड और बुलबुल का आज थर्ड टेस्ट का रिज़ल्ट आ गया है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही इसकी, तो खुश हो गई है। और यहाँ पे दोनों बहनों की चल रही है मस्ती। तो बुलबुल का बहुत अच्छे से मन लग रहा है, गुड्डू आई हुई है इसलिए, और मेरा भी, हाँ सही में मेरा भी बहुत अच्छे से मन लग रहा है। और इसी वजह से मेरे व्लॉग जो है, मैंने प्रॉमिस किया था डेली व्लॉग आएंगे, पर डेली व्लॉग नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि वही है कि मैं गुड्डू के साथ थोड़ा सा मैं बिज़ी रहती हूँ। वही है कि बच्चों को अगर दो चार दिन के लिए आई है तो मैं सोचती हूँ कि पूरा टाइम दे पाऊँ। तो थोड़ी देर तो यहाँ पे इन लोगों ने डांस वांस किया, मस्ती कर रही थी दोनों, उसके बाद आ गई थी नीचे। और यहाँ पे दोनों का चल रहा है बैडमिंटन। और आज मौसम जो है बादल हो रहे हैं सुबह से ही, मौसम बहुत बेकार सा हो रहा है, गंदा सा मौसम हो रहा है। और बस जी मेरे तो साथ साथ काम भी चल रहे हैं और बच्चों के साथ मस्तियाँ भी। तो मशीन लगा दी थी मैंने, बादल तो हो रहे हैं पर वही है कि गुड्डू के कपड़े हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि गुड्डू के कपड़े जो है सूख जाए, क्योंकि मंडे को इसको वापस ही जाना है। तो आज मैंने मशीन लगा ही दी थी, मैंने कहा साथ साथ जो है धुल जाएंगे कपड़े, और धुलेंगे तो सूख भी जाएंगे, फ़ैन के नीचे डाल दूँगी कपड़ों को तो फिर जो है सूख भी जाएंगे।
और यहाँ दोपहर के खाने में आज मैं बना रही हूँ आलू के पराठे। वही है कि बेटी दो चार दिन के लिए आई है तो सोच रही हूँ कि जो जो उसको खाने में पसंद है सब कुछ उसकी पसंद से मैं बनाकर उसको खिला पाऊँ। तो यहाँ पे आलू के पराठे बना रही हूँ बिना प्याज वाले, उसको इसी तरीके के पसंद है। तो इसमें मैंने खूब सारी मेथी डाली है और गरम मसाला डाला है, मतलब एक्स्ट्रा में। बाकी तो बेसिक मसाले आलू जो होते हैं वो होते ही हैं, बाकी एक्स्ट्रा में मैंने सिर्फ कसूरी मेथी और गरम मसाला ऐड करा है। और ये गर्मा गर्म बढ़िया से देसी घी के आलू के पराठे बन रहे हैं गुड्डू की पसंद से। तो और ये है पापा का प्यार बेटी के लिए। पतिदेव ने राजभोग भेजे हैं गुड्डू के लिए क्योंकि गुड्डू को बहुत ज़्यादा पसंद है। और हमारे यहाँ की मिठाइयाँ फेमस भी बहुत है, काजू कतली, राजभोग, रसमलाई हमारे यहाँ पे बहुत अच्छी मिलती है। और हमारे यहाँ की मिठाइयाँ बहुत दूर दूर तक, मतलब विदेशों में भी जाती है, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है यहाँ की मिठाइयाँ ये वाली। तो जी बस सबका खाना वाना हो चुका है और उसके बाद मैंने कर दिया है अपना किचन को क्लीन। तो बस अभी दिन का खाना तो हो गया है, पतिदेव का मैंने टिफ़िन भेज दिया है, बाकी बच्चों ने भी खाना खा लिया है। हमारे यहाँ पे धूप नहीं निकल रही है आजकल, तो बड़ी मुश्किल हो रही है कपड़े सुखाने की। तो मैं सोच रही हूँ एक कपड़े सुखाने वाला स्टैंड ले लेती हूँ। कल परसों जो है हस्बैंड देख के भी आए थे, उन्होंने मुझे फ़ोटो भेजी थी, मैं भी जाऊँगी एक दो दिन में लेने के लिए। तो मैंने सोचा आप लोगों से भी पूछ लूँ। तो हमारे यहाँ पे जो कपड़ों का स्टैंड मिल रहा है ना, वो मिल रहा है ढाई तीन हज़ार रुपये का। तो आप लोग मुझे बताना कि है तो काफ़ी अच्छा खासा बड़ा है स्टैंड, तो मतलब इस रेट में ही मिलता है। और मैं लोकल मार्केट से लूँ या ऑनलाइन लूँ, ये भी आप लोग मुझे बताना अगर किसी के पास है तो।
कल मौसम ठीक ठाक था, धूप थी कल तो, और आज फिर से मौसम खराब हो गया। हमारे यहाँ पे बादल हो रहे हैं, बारिश वाला मौसम हो रहा है।
ये जाती मैं अभी।
कोई नहीं बेटा, इसको उठा लेने दे तो एक बार, तू भी कम नहीं है, दे दे।
तो मेरी चरखी का धागा लेना जरूरी है क्या? वो चरखी नहीं है क्या?
वाली
क्यों? मैंने पहले ली थी वो चरखी।
ओ मेरे बेटी, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा।
कभी लड़ना, कभी झगड़ना, कभी मस्ती, कभी खेलना, दोनों बहनों का पूरा दिन इसी तरीके से निकल जाता है और अच्छा भी लगता है। बुलबुल ये सारी चीज़ें मिस भी कर रही थी, अकेले थी तो बहुत ज़्यादा बोर हो जाती थी। अभी गुड्डू आई हुई है तो उसका काफ़ी मन लग रहा है। तो बच्चे तो ऊपर छत पे ही पतंग उड़ा रहे हैं, मैं आ गई हूँ नीचे और कुछ स्पेशल बनाने की तैयारी कर रही हूँ। हाँ जी, आज मैं बनाने वाली हूँ दाल मखनी।
और सुबह में मैंने मक्खन दिखा के बोला था ना कि मैं दाल मखनी बनाऊंगी, तो दाल मैंने उड़द की साबुत दाल को भिगो दिया था सुबह में ही और साथ में थोड़े से एक मुट्ठी राजमा डाल दिए थे और उसको मैंने चढ़ा दिया है कुकर में पकने के लिए। और इधर नीचे आ गए थे बच्चे, तो आते ही बोला हमें भूख लग रही है, तो मैंने यहाँ पे बना दिए हैं बच्चों के लिए पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाती हूँ। कुकर में थोड़ा सा घी डाला है, थोड़ा सा नमक डाल दिया था और ये जो मकई के दाने हैं वो डाल दिए और घी थोड़ा सा अच्छा सा डालना है ताकि जो है और नीचे पॉपकॉर्न चिपके ना। और बढ़िया सी जो पॉपकॉर्न बन गई है गर्मा गर्म और साथ में बच्चों को दे दिया है दूध, क्योंकि सुबह तो नाश्ते में दूध ले लेती है, सॉरी दूध नहीं जूस ले देती है, तो इस वजह से। और दूध मैं दे देती हूँ शाम को। किसी ने पूछा था कब देते हो, तो या तो रात को पी लेते हैं बच्चे दूध या फिर शाम को दे देती हूँ। तो बस जी बच्चों को मैंने दे दिया है शाम का छोटा सा नाश्ता। और यहाँ पे अब मैं करने लगी हूँ रात के खाने की तैयारी। थोड़ा सा जल्दी ही बना रही हूँ क्योंकि वही है कि गुड्डू को जल्दी ही खाना खाने की आदत है। तो जी यहाँ पे मैंने प्याज भूनने के लिए डाल दिए हैं कढ़ाई में थोड़े से घी में, और बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके मैंने प्याज डाल दिए हैं गोल्डन ब्राउन होने के लिए। यहाँ पे मिर्ची ख़त्म हो गई थी तो मिर्ची को मैंने डिब्बे में डाल दिया है। मिर्ची जो है बाहर से पिसी पिसाई लेकर आते हैं, किसी ने पूछा था कौन सी मिर्ची लेकर आते हो, तो काफ़ी अच्छी मिल जाती है यहाँ यहाँ पे पैकेट वाली मिर्ची। तो बस मिर्ची मैंने डाल दी है डिब्बे में। और यहाँ पे जब प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए थे, प्याज और हरी मिर्च घी में ही छोके थे मैंने प्याज और हरी मिर्च, तो जब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए थे सारे बेसिक मसाले मैंने ऐड कर दिए थे। और जब मसाले अच्छे से पक गए तो उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर का पेस्ट। करीबन पाँच मैंने टमाटर डाले थे पेस्ट बनाकर। और हाँ जी, इधर जो है दाल और जो क्या थे वो राजमा, हाँ वो अच्छे से बॉयल हो गए थे, दो सीटी में ही हो गए थे। थोड़ा सा नमक डाल के मैंने उबाले थे। और इसके बाद ये उबली हुई उड़द की दाल काली वाली और राजमा इसके अंदर ऐड कर देंगे। और उसके बाद जो है इसमें डालेंगे गर्म पानी, मतलब जितना भी पानी आपको डालना है ना वो गर्म ही डालना है। दाल को बढ़िया बनाने का एक ही ट्रिक है कि जब भी आप दाल में पानी ऊपर से डालो ना तो वो गर्म ही डाला करो, ठंडा पानी कभी भी दाल में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि अगर ठंडा पानी हम दाल में डाल देंगे ना तो दाल एक तरफ हो जाएगी और जो पानी है वो एक तरफ हो जाएगा और फिर दाल आपकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, ठीक है। और फिर ऊपर से मैंने इसमें लगा दिया खूब सारा जो मक्खन है वो डाल के तड़का लगा दिया, उसमें मिर्ची डाल दी थी, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल दिया था, थोड़ा सा इसमें गया है गरम मसाला, बस यही सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली है। और अगर आपको मेहमानों के लिए बनानी है तो आप इसमें ऊपर से थोड़ी सी फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो, पर मैंने फ्रेश क्रीम नहीं डाली है क्योंकि हम घर पे ही खाने वाले हैं, मतलब किसी गेस्ट के लिए नहीं बनाई है मैंने। और अगर थोड़ा सा धनिया हो तो हरा धनिया डाल सकते हैं, पर हरा धनिया मेरे पास था नहीं तो मैंने कसूरी मेथी डाल दी है। तो ये गर्मा गर्म दाल मखनी बना के तैयार हो, हो गई है। साथ में मैं बनाऊँगी आज आटे वाले नान भी। तो पर अभी बच्चों का खाने का मन था नहीं, बच्चे खेल रहे थे अभी, तो मैंने सोचा चलो पहले जो ये बर्तन है वो मैं कर लेती हूँ साफ़। और हाँ, किसी ने कहा था कि बर्तन साफ़ करने वाली तो तुम्हारे यहाँ पे आती है, तुम बर्तन साफ़ करने का नाटक करती रहती हो, क्यों नाटक करती हो, क्यों दिखाती हो <laughs> कि मैं बर्तन साफ़ कर रही हूँ। तो डियर, मैं सारे बर्तन जो है बर्तन साफ़ करने वाले चाची जी को नहीं देती हूँ। कुछ बर्तन ये होते हैं कि जो मैं किचन में ही क्लीन करती हूँ, जैसे ये चाय के कप वगैरह होते हैं, ये मैं बाहर साफ़ करने के लिए नहीं देती हूँ क्योंकि टूटने का बहुत डर रहता है। जो मिक्सी के जार होते हैं वो मैं यहीं पे साफ़ करती हूँ, या फिर जिसमें मैंने टमाटर काटा हो, प्याज काटा हो, तो वो छोटे छोटे बर्तन ऐसे होते हैं कि उनको मैं साफ़ करने के लिए नहीं देती हूँ चाची जी को।
कल तू हार रही है या जीत रही है?
मैं जीत रही हूँ क्योंकि इसकी गोटियाँ इतनी कटी और मेरी इतनी।
किसने काटी? ये नहीं बताई किसने काटी?
पापा ने। इसकी गोटियाँ की संख्या देखो और मेरी गोटियों की संख्या देखो, कटी हुई।
ये तो चीटिंग होती है ना। तो
तो मैं छोटी बच्ची हूँ मामा।
मुझे तो तू छोड़ी बच्ची नहीं लगती कभी भी।
यहाँ मैं दाल मखनी के साथ आटे के नान बना रही हूँ क्योंकि नान अच्छे लगते हैं दाल मखनी के साथ। तो मैदे के नहीं बनाए हैं, आटा नान बनाए हैं। डिटेल में रेसिपी मैं पहले ही एक दो दिन पहले ही वीडियो में मैंने शेयर करी थी, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। बाकी मैं शॉर्ट में बता देती हूँ। तो जब मैंने आटा लगाया था ना, तो आटा ले लिया था गेहूँ का, उसमें मैंने डाला था एक चम्मच बेकिंग पाउडर और एक कटोरी मैंने दही डाला था, दो चम्मच मैंने ऑयल डाला था और थोड़ा सा नमक डाल के मैंने बढ़िया सा आटा लगा लिया था, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट जैसे रोटियों का आटा हम लगाते हैं। और फिर इस तरीके से तवे पे रोटी को चिपका कर और सेक लेना है। और किसी ने पूछा था कि दीदी अगर इस तरीके से नान बनाते हैं तो गैस स्टोव फूटता तो नहीं है? नहीं जी, नहीं फूटता, मैं बहुत बारी नान बनाती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। और साथ ही यहाँ पे मैंने लच्छे परांठे भी बना दिए क्योंकि गुड्डू का मन था दाल मखनी के साथ लच्छा परांठा खाने का। तो जी ये था आज का हमारा स्पेशल डिनर, दाल मखनी, आटे के नान। और हाँ, आज आप लोगों की थाली में लगाना भूल गई, मुझे दिमाग में ही नहीं रहा। तो जी बस सबको खाना मैंने खिला दिया है और उसके बाद फटाफट मैं कर लूँगी गैस को क्लीन और इसी के साथ करूँगी इस व्लॉग को यहीं पर एंड। और नहीं, एंड नहीं होगा, एंड में आप लोगों को एक बढ़िया सा गुड्डू का भजन भी सुनने को मिलेगा क्योंकि एक दो सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कहा था पिछली बार भी जब गुड्डू आई थी कि गुड्डू से एक भजन हमें ज़रूर सुनवाना, तो वो लास्ट में आप लोगों को मैं सुनवाऊंगी। पर हाँ, आज का ब्लॉग अगर किसी को भी पसंद आया हो, मेरे चैनल पर नए हो, पहली बार देख रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। चलिए जी, इसी के साथ करूँगी इस ब्लॉग को यहीं पे एंड। और हाँ, ये केसरिया फिरनी लेकर आए हैं गुड्डू के ताऊ जी, तो वही है, बच्चा जब घर आता है ना तो सब लोगों को प्यार आता है बच्चे पर।
हाँ, तो हमारी यूट्यूब की ऑडियंस सुनना चाहती है गुड्डू की मधुर आवाज में एक भजन, और ये फरमाइश आई है मेरी एक सब्सक्राइबर रमा, आगे मेरे का नाम नहीं पता, रमा ही नाम है उनका, उनकी तरफ से। तो आप क्या सुनाना चाहेंगी?
वो काला बांसुरी वाला वो काला एक बांसुरी वाला। सुध बिसरा गयो मोरी रे। सुध बिसरा गयो मोरी। माखन चोर वो नंद किशोर वो। माखन चोर वो नंद किशोर वो। कर गयो मन की चोरी रे। सुध बिसरा गयो मोरी। मैं पर माने ना एक वो मोरी रे।
सुध बिसरा गयो मोरी। वो काला एक बांसुरी वाला काला एक बांसुरी वाला।
वो
कर गया मन की चोरी रे सुध बिसरा गया मोरी। माखन चोर वो नंद किशोर। आगे मनावे कोनी रे।